वेलकम दोस्तोव। इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूँ। बसक ahí इस वीडियो का टॉपिक है। वो है इंट्रो ऑफ 10,000। बढ़त दोस्तो और 10,000 को इंट्रड्यूस करने से पहले मैं आपको एक कॉंसेप्ट समझाना चाहता हूं। इस concept में basically यह है कि ऐसे हम लेके चलते हैं कि अगर हमारे पास कोई number है 0 से लेके 1, 2, 3, till 9 तो इस sequence का इस pattern का जो 9 है वो largest largest first digit number है ठीक है दोस्तों इसके बाद अगर मैं देखूं तो immediately हमारे पास 10 आ जाता है और 10 यहाँ पर मैं देखूं तो 10 जो है वो smallest smallest two digit number है अगर गौर करने वाली बात यह है कि यही pattern मुझे अगर मैं अपना इसको बढ़ाता रहूं तो यह pattern मुझे अगर मैं जाओं let's suppose यह pattern continuous रहा और यह फिर मैं आया 91,92 तिल 99 तो 99 क्या हो गया मेरा 99 टू डिजिट्स का टू डिजिट्स का greatest number हो गया greatest number हो गया ऐसे ही दोस्तो अगर मैं आगे चलूं तो जैसे मैंने उपर किया है यहां पर 100 जो है वो smallest number हो गया smallest number हो गया smallest number हो गया 3 डिजिट्स का तो मैंने कहां conclusion निकाला और और यह same pattern follow होगा दूस्तो अगर मैं यहां पर 999 लिखो और same मैं लिखो यहां पर 1000 तो यही है यह 3 डिजिट्स का सबसे बड़ा number है यह 4 डिजिट्स का सबसे चोटा number है तो अगर मैं इसको generalize करूं तो मेरे को एक pattern मिलता है उस pattern में मेरे को यह पता चलता है कि 9 plus 1 is equal to 10 99 plus 1 is equal to 100 999 plus 1 is equal to 1000 तो इस pattern में मुझे दोस्तों यह बताया कि जो greatest है greatest है greatest of कुछ भी ले ले हम 2 digits number plus 1 is equal to smallest of smallest of 2 sorry greatest of 3 digit number plus 1 is equal to smallest of 2 digits number ऐसे ही हम conclude करेंगे यहां आपका जो तीन number का greatest number है दोस्तों अगर मैं इसको generalize करूं तो मैं यह देखता हूं कि अगर greatest of let's say मैं इसको generalize करता हूं greatest of 2 digits 2 digits number plus 1 is equal to smallest of smallest of 3 digits number ऐसे ही दोस्तों यहां का जो 2 है plus 1 मैं कर दूँ तो यहां की 3 digit number का वो smallest हो जाएगा यहां का greatest plus 1 is equal to smallest of the higher digit number यह एक generalized terms मेरी बन जाती है तो इसका मतलब अगर मैं 10,000 को देखू हूं तो 10,000 मेरा कहां से निकल के आया है अगर मैं conclude करूं तो 10,000 मेरा इस तरह से आता है कि इसके अंदर 10 फिर 30 है तो total इसके पास 4 0 है और total digits इसके पास है 5 digits 5 digits है तो 5 digits अगर 10,000 के पास है तो इसका मतलब यह 5 digits का सबसे 5 digits का सबसे छोटा number है तो अगर मैं अपनी generalized terms से चलूं तो मैं यह देख सकता हूं कि मैं यह देख सकता हूं कि 9999 4 digits का greatest plus 1 is equal to 5 digits का smallest जो कि 10,000 है तो यहां पर मैंने यह conclude किया कि अगर 10,000 जिसके अंदर 5 digits है उसको मैं अगर ब्रेक करूं और उसको बनाओं तो वह बनता है 4 digits of 9999 plus 1 plus 1 and is equal to 10,000 10 then 3 zeros तो यह एक basic terms हो गया basic method हो गया किसी भी number को निकालने का किसी भी बड़े digits के number निकालने का कि अगर किसी भी number का digit यहां पर smallest है वो किस से बना होगा दोस्तों वो यहां के एक digit कम के greatest के greatest number plus 1 से बना होगा तो अगर मैं इसको और general करूं तो मैं इस तरह लिख सकता हूँ greatest of n digits plus 1 plus 1 is equal to smallest smallest of n plus 1 digits तो इस तरह से मैं इसको एक general terms में convert कर सकता हूँ और इस तरह से मैं देख सकता हूँ कि 10,000 मेरे पास कहां से आया है तेंक्यू झाल